Hello friends, welcome back to my channel. आज हम बात करने वाले हैं कि बच्चों को Calendar देखना कैसे सिखाएँ। एक्चुअली ये एक रिक्वेस्टेड वीडियो मेरे पास एक मेरी व्यूवर का मेल आया था कि मैम हमने अपने बच्चों को Time देखना तो सिखा दिया है, बट हम उनको Calendar दिखा देखना कैसे सिखाएँ कि कितने कौन से Month में कितने डेज होते हैं, ये चीज़ उनको कैसे सिखाएँ। और हाँ, अगर आपने मेरी वॉच वाली वीडियो नहीं देखी है, मैंने वॉच वाली वीडियो टू पार्ट्स में बनाई थी, अगर आपने नहीं देखी है तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, आप वहाँ जाकर देख सकते हैं। होता क्या है, बच्चे Month नेम तो बड़े इजीली लर्न कर ही लेते हैं, फेब, मार्च, अप्रैल, ये तो सब अच्छे से बच्चे लर्न कर ही लेते हैं, बट उन्हें कैसे याद करें बच्चे कि कौन से Month में कितने डेज होते हैं, ये थोड़ा सा बच्चों के लिए टफ होता है। आज मैं आपको कुछ सिंपल फैक्ट्स बताऊँगी कि आप कैसे बच्चों को इजी वे में सिखा सकते हैं। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहले बच्चों को Month नेम ऐसे सिखाए जाते थे, ऐसे फिंगर्स पे बताए जाते थे कि कौन से Month में कौन कितने डेज होते हैं। आज मैं आपको ऐसे ही बताऊँगी, सबसे इजी ट्रिक्स है ऐसे बच्चों को Month नेम Month नेम में कितने, मतलब कि जन में फेब में कितने डेज होते हैं, सबसे इजी ट्रिक्स यही है। जैसे जो ये ऊपर है ये हमारा थर्टी फर्स्ट डे का है, जिसमें थर्टी फर्स्ट डे होते हैं। ये है जनवरी, जनवरी में हमारे कितने डेज होते हैं, थर्टी फर्स्ट, तो हम लिखेंगे यहाँ पे थर्टी फर्स्ट। जो हमारा ये नीचे वाला है ये है फेब, फेब में ट्वेंटी एट ट्वेंटी नाइन होते हैं, ये Leap Year है तो इसमें ट्वेंटी नाइन है Leap Year. फेब मार्च, मार्च हमारा ऊपर वाला है तो मार्च में कितने होते हैं, थर्टी फर्स्ट। अप्रैल, अप्रैल हमारा नीचे वाला है तो अप्रैल में कितने होते हैं, थर्टी। मई, मई में कितने होते हैं, मई हमारा ऊपर वाला है तो मई में हमारे होंगे थर्टी फर्स्ट। अब है जून, जुलाई, आप देख सकते हैं जो हमारे जून में होंगे वो हमारा जो जून है उसमें कितने होंगे, थर्टी। अब बात कर लेते हैं जुलाई की, जुलाई में हमारे कितने होंगे, थर्टी फर्स्ट। अब हम जुलाई से इधर आएँगे अगस्त, अगस्त में हमारे कितने होंगे, अगस्त में ये ऊपर वाला है और जुलाई में भी ये हमारा ऊपर है और अगस्त में भी, तो ये टू Month एक साथ ऐसे होते हैं जिसमें thirty first, thirty first, डेट होते हैं। बात कर लेते हैं सितंबर की। सितंबर में हमारे कितने होंगे? सितंबर हमारा नीचे है तो सितंबर में हमारे कितने होंगे? थर्टी। मेक श्योर आप समझ रहे होंगे कि मैं आपको कैसे समझाना चाह रही हूँ। ये सबसे इजी ट्रिक्स है बच्चों को बताने की। आप मेरी बात समझ रहे होंगे। हमारा जो ऊपर वाला है, आप देख सकते हैं अक्टूबर। तो अक्टूबर में thirty first then next thirty December thirty one. आप ऐसे बच्चों को इजी वे में फिंगर्स की हेल्प से आप बच्चों को सिखा सकते हैं। आप कुछ बच्चों को ऐसे भी मैं दिखा देती हूँ फिलअप बना के दे सकते हैं। ये बच्चों को सिखाना थोड़ा ज़रूरी होता है। इलेवन ट्वेल्थ सॉरी सेकंड फोर्थ में बच्चों को ये क्वेश्चंस आते ही हैं। July comes just after June. May comes in between dash and dash. April and June. January come just before February. March is the dash month of the year, third year. In a leap year, February has 29. ऐसे आप बच्चों को फिलअप बनाकर दे सकते हैं। इससे बच्चों को इजी भी हो जाएगा Month नेम सीखना और उनका जो माइंड में कुछ भी है वो सब क्लियर हो जाएगा। और ये सेकेंड एंड थर्ड स्टैंडर्ड में ये जो फिल इन द ब्लैंक्स है ये आते ही हैं बच्चों के। ऐसे कुछ क्वेश्चंस भी आप दे सकते हैं। Which month comes between December and February. दिसंबर और जनवरी फेब्रुअरी के बीच में कौन सा Month आता है? जनवरी। ऐसे आप बच्चों को मैचिंग्स भी बनाकर दे सकते हैं। August come just after July, June come just before May, September, September कौन से Month में आता है? Ninth month of a year. November eleven month of the year. Make sure आप समझ ही गए होंगे कि मैंने आपको कैसे Month नेम सिखाए हैं कि कौन से Month में कितने डेज होते हैं। आपके लिए ये वीडियो हेल्पफुल रही तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करना और मेरे चैनल को Subscribe करना। Thank you, thanks for watching.